Bihar में मौसम का मूड अब पूरी तरीके से बदलते हुए दिख रहा है। जल्द ही Monsoon Bihar से विदाई ले लेगा और इसका असर दिखने भी लगा है। दक्षिण Bihar में तो अब तक 12 अक्टूबर तक बारिश की कोई उम्मीद नहीं है। वहीं उत्तर Bihar में भी बादलों के बाजार खत्म होने लगे हैं। जी हां, Bihar में अब मौसम का मिजाज बदलना शुरू हो गया है। एक बार फिर से कई जिलों में पारा 30 डिग्री के पार चला गया है। राजधानी पटना में शनिवार को अधिकतम तापमान तैंतीस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं राज्य में सबसे अधिक पारा गोपालगंज में चढ़ा। यहां का अधिकतम तापमान छत्तीस दशमलव एक डिग्री दर्ज किया गया। आधे के करीब जिलों में पारा 30 डिग्री के ऊपर ही था। यह सब Monsoon की विदाई के संकेत हैं। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार इस महीने Monsoon Bihar से पूरी तरह विदा हो जाएगा। हालांकि दक्षिण Bihar से ये करीब करीब अब लौट चुका है, लेकिन उत्तर Bihar में अभी कुछ दिन रह सकता है। पटना मौसम विज्ञान केंद्र के पूर्वानुमान के मुताबिक दक्षिण Bihar में Monsoon की सक्रियता करीब करीब खत्म हो चुकी है। हालांकि उत्तर Bihar में इसकी सक्रियता 11 अक्टूबर तक बनी रहेगी। 11 अक्टूबर को सिर्फ सुपौल, अररिया, किशनगंज, कटिहार, सहरसा, मधेपुरा और पूर्णिया में एक या दो जगहों पर हल्की बारिश के आसार हैं। इसके बाद 12 अक्टूबर से पूरे राज्य में मौसम शुष्क हो जाएगा, यानी बादलों का जो बाजार है वो सिमट जाएगा। Bihar में मौसम के पूर्वानुमान की विस्तृत जानकारी आप इस तरीके से समझिए कि अगले कुछ दिनों के बाद दक्षिण Bihar समेत उत्तर Bihar भी Monsoon से पूरी तरह विहीन हो जाएगा, यानी Monsoon जो है वो वापस लौट जाएगा। देखिए, इस साल Monsoon आने में थोड़ा विलंब हुआ और यही कारण है कि जो Monsoon 25 सितंबर तक वापस हो जाता है वो इस साल 12 अक्टूबर तक Bihar में टिक गया। mausam vibhag के आंकड़ों के हिसाब से 12 अक्टूबर से Bihar को Monsoon टाटा-बाय बाय कह देगा। कुल मिलाकर इस साल अब तक Monsoon में काफी कम बारिश हुई है। Bihar में इसका सबसे अधिक असर धान की खेती पर पड़ा। अगस्त यानी सावन के महीने में जिस तरह का हाल हुआ उसके फसलों की हालत खराब हो गई। कई जगहों पर रोपनी भी तय समय में देरी से हुई है और कई जगह तो रोपनी हो भी नहीं पाई। लेकिन अब Monsoon के अलविदा कहने का समय आ चुका है।